Welcome to our YouTube channel first rank NCERT classes. आज के इस video में हम चैप्टर 3 के एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करेंगे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। क्वेश्चन है, एक अन्य व्यक्ति को आप अपने अध्ययन टेबल पर रखे लैंप की स्थिति किस प्रकार बताएंगे। ठीक है, सपोज that ये आपका एक स्टडी टेबल है या फिर अध्ययन टेबल है और यहाँ पर एक लैंप रखा हुआ है। आपका फ्रेंड आया, उसने पूछा कि भाई ये लैंप की स्थिति क्या है, तो आप इसे कैसे बताएंगे। ठीक है, तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। लिख लिया हल। ठीक है, सपोज that ये एक टेबल है और ये टेबल में जो चारों साइड हैं ये इसकी क्या है, कोर है। ठीक है, ये छोटी कोर है, ये बड़ी कोर है, ये छोटी कोर है, ये बड़ी कोर है। तो लैंप आपका यहाँ रखा है, आपने मान लिया, मान ही सकते हैं क्योंकि एग्जैक्ट दूरी तो हम निकाल नहीं सकते, तो माना कि यहाँ से यहाँ तक दूरी आपने मान लिया 35 सेंटीमीटर और यहाँ से यहाँ तक की दूरी मान लिया 30 सेंटीमीटर। ठीक है, मतलब छोटी साइड से लैंप की दूरी है 35 सेंटीमीटर और बड़ी साइड से लैंप की दूरी है 30 सेंटीमीटर। ठीक है, तो सबसे पहले तो इसे लिख लेते हैं कि माना छोटी कोर से लैंप की दूरी बराबर है 35 सेंटीमीटर, सेम बड़ी कोर से तथा बड़ी कोर से लैंप की दूरी बराबर कितना है, 30 सेंटीमीटर। मैंने यहाँ 35 और 30 सेंटीमीटर लिया है, आप अपनी मर्जी से कुछ भी ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि 35 और 30 ही लेना है। ठीक है, तो ये हमने ले लिया। अब बताइए कि लैंप की पोजीशन क्या होगी, लैंप की स्थिति क्या होगी। ठीक है, सपोज that आप इस तरफ बैठे तब आपके लिए एक्स अक्ष ये है और वाई अक्ष ये है। सपोज that आप ऐसे मुंह करके बैठे हैं तो ये आपके लिए एक्स अक्ष होगी और ये आपके लिए वाई अक्ष होगी। तो लैंप की स्थिति 30, 35 या फिर 35 30 दोनों हो सकती है, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि आप टेबल में किस तरफ बैठे हैं या किस साइड मुंह करके बैठे हैं। ठीक है, तो लिख देंगे तो लैंप की स्थिति क्या-क्या हो सकती है, 30, 35 तथा पैंतीस और तीस हो सकती है। ठीक है, यहाँ पर ये पहला वाला जो बिंदु है वो x है और ये दूसरा y है। यहाँ पर भी पहला x है, दूसरा y है और ये डिपेंड करेगा कि आप किस तरफ बैठे हैं, इसलिए ये दोनों जो बिंदु हैं वो हो सकते हैं। इस प्रकार आप अपने फ्रेंड को बताएंगे कि भाई लैंप की स्थिति ये है। Thank you. Next question है क्वेश्चन नंबर टू, और ये क्वेश्चन इतना बड़ा है ना कि इसे बोर्ड पर लिखना पॉसिबल नहीं है, तो मैंने उतना ही पार्ट लिखा है जितना पार्ट हमें सॉल्व करने में ज़रूरत होगी। ठीक है, तो हम क्वेश्चन को वैसे ही समझ लेते हैं। क्वेश्चन ये है कि एक नगर है और एक नगर में दो मुख्य सड़कें हैं जो कि उस नगर के सेंटर में है। ठीक है, और एक जो सड़क है वो पूर्व पश्चिम दिशा में है, दूसरी सड़क है उत्तर और दक्षिण दिशा में। ठीक है, और इन मुख्य सड़कों से लगभग 200 मीटर की दूरी पर अन्य पांच सड़कें हैं जो कि सभी दिशाओं में हैं। और हमसे पूछा गया है कि उन सड़कों को जब हम इस यहाँ दर्शाएंगे तो वहाँ पर क्रॉस स्ट्रीट या फिर चौराहा बनेंगे, तो उस चौराहे में हमें इन बिंदुओं को दर्शाना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक मॉडल तैयार कर लेंगे। मॉडल तैयार करने के बाद इन बिंदुओं को हम वहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि जब भी आप लोगों को ना यहाँ डायरेक्शन मतलब बोर्ड पर या कॉपी पर डायरेक्शन बनाने को आए तो आप डायरेक्शन इस तरीके से बनाएंगे, मतलब इस तरफ आपका होगा ईस्ट, इधर वेस्ट, ऊपर की तरफ नॉर्थ, नीचे की तरफ साउथ। और हमें क्वेश्चन में एक चीज़ दे रखी है, पैमाना। हमें पैमाना लेना है एक सेंटीमीटर बराबर 200 मीटर। तो चलिए पहले मॉडल बना लेते हैं, फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हमारा मॉडल बनकर तैयार है। अब देखिए, हमने मॉडल में मुख्य सड़कों को छोड़कर चारों दिशाओं में पांच सड़कें बनाई हैं। ठीक है, इस डायरेक्शन की बात करें, ऊर्ध्वाधर डायरेक्शन की बात करें, मतलब उत्तर दक्षिण की, तो एक दो तीन चार पाँच सड़कें हमने बनाई है। सेम पूर्व पश्चिम दिशा में भी हमने एक दो तीन चार पाँच सड़कें बनाई है। ठीक है, और यहाँ पर हमें बहुत सारे क्रॉस स्ट्रीट दिख रहे हैं, मतलब चौराहे दिख रहे हैं। जब भी हमारी पूर्व पश्चिम वाली सड़क और उत्तर दक्षिण वाली सड़क एक दूसरे को क्रॉस कर रही है तो यहाँ पर क्रॉस स्ट्रीट या चौराहे बन रहे हैं। ठीक है, अब इन दोनों क्रॉस स्ट्रीटों को हमें यहाँ रिप्रेजेंट या दर्शाना है, लेकिन हमें क्वेश्चन में एक और चौराहा दे रखा है तो उसे भी हम सबसे पहले दर्शा लेते हैं। ठीक है, बोला गया है कि उत्तर दक्षिण में दो सड़क चलने पर, तो एक दो हो गया, और पूर्व पश्चिम में पांच सड़क आने पर। ठीक है, तो एक दो तीन मुख्य को छोड़ दें, चार और ये पाँच, ठीक है। तो ये दो और पाँच जो क्रॉस स्ट्रीट है हमें कहाँ मिला, इस बिंदु पर। सेम इसी तरीके से हम चार तीन और तीन चार को भी रिप्रेजेंट करेंगे। अब हमें चार तीन बिंदुओं को यहाँ पर रिप्रेजेंट करना है, तो सबसे पहले हम इस डायरेक्शन से चलकर चौथे मार्ग पर आएंगे और सेकंड में ऊपर की तरफ से हम थर्ड मार्क पर आएंगे। तो ये हो गया एक दो, मैन को छोड़ दिया, तीन और ये चार हो गया। अब ऊपर से हम आएंगे तीन, तो ये हो गया एक दो तीन, ठीक है। तो हमें जो बिंदु या क्रॉस स्ट्रीट प्राप्त हुआ वो है चार तीन, जो कि कहाँ है, यहाँ पर है, ठीक है। इसी प्रकार हम तीन चार क्रॉस स्ट्रीट को यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे। तो चलिए काउंट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होंगे तीन मार्क, जो कि हम इधर से जाएंगे सबसे पहले, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट, सेकंड, मेन को छोड़ दिया, ये हो गया थर्ड। अब ऊपर की तरफ से हमें आना है चौथे मार्ग में, तो एक दो तीन, मेन को छोड़ दिया और ये चौथा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या मिला, तीन और ये चार। लेकिन इन क्रॉस स्ट्रीट या बिंदुओं में एक खास बात है, वो है कि ये सारे बिंदु अद्वितीय हैं, यूनिक है। मतलब इस चार तीन को हम कहीं और रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, तीन चार को कहीं और नहीं दर्शा सकते, दो पाँच को कहीं और नहीं दर्शा सकते, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि क्रॉस स्ट्रीट चार तीन और तीन चार अद्वितीय है, ठीक है। इस प्रकार ये क्वेश्चन नंबर टू ख़त्म होता है। और यदि आपको मेरी ये video पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकॉन होता है उसे भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ईजीली पहुंचती रहें। Thank you.